अच्छा, बहुत अच्छे हूँ, मैं भी बहुत अच्छे हूँ, तो आज हम क्या करने बाले हैं, आज हम बड़ियू लिखने का अभ्यास करेंगे, हाँ, क्या करेंगे? बड़ियू लिखने का अभ्यास करेंगे, हाँ, तो आप लोग जल्दी से शिंस्वर बूग और उसके साथ पैंसिल इरेजर लेकर तयार हो जाओ, ओके, आप लोग तयार हो गए, वेरी गुड, तो अभी यहाँ पे देखो, यहाँ पे कौन से नमबर है, हाँ, बताओ मुझे 4545, वेरी गुड, अभी आप लोग शिंस्वर बूग के 4545 नमबर पेज ओपन कलो, कले लिए, वेरी गुड, अभी एक्टिविटी स्टार्ट काने से पहले मुझे बताओ, यहाँ पे कौन सा अक्षर लिखा हुआ है, बताओ, हाँ, बड़ियू, वेरी गुड, तो यहाँ बड़ियू लिखा हुआ है, हाँ, ओके, तो चलो, अभी हम लोग बड़ियू लिखने का अवरास कर लेते हैं, देखो, यहाँ पी हम लोगों को बड़ियू लिखने का अवरास करना है, क्यासे करना है? ये देखो चोटी सी आधा गोल फिर चोटी सी आधा गोल की बाग और एक आधा गोल तो चोटी सी आधा गोल और एक आधा गोल फिर यहां से ऐसे घुमाना है चोटी सी आधा गोल और एक आधा गोल और ऐसे घुमाना है और फिर मात्रा देना है फिर देखो हो गए बड़ियू तो बड़ियू कैसे लिखते है चोटी से आधा गूल और एक आधा गूल यहाँ से ऐसे घुमाना है और फिर मात्रा देना है तो देखो यहाँ पे हमने बड़ियू कैसे लिखते है वो step by step finger से trace कर लिए तो अभी यहाँ पे देखो बड़ियू कैसे लिखते है वो लिखा हुआ है हम लोगों को क्या करना है पेंसिल से trace करना है यानि कि इन बिंदुओं को जोर कर बड़ियू लिखने का अफ्रास करना है तो चलो पेंसिल लेलो सबसे पहले क्या एक चोटी से आधा गूल फिर क्या चोटी से आधा गूल के बाद और ये का अधा गूल और यहां से ऐसे घुमाना है और फिर क्या देखो यहां से ऐसे घुमाने के बाद मात्रा हो गए बड़ियू तो चलो मेरे साथ साथ आप लोग भी ऐसे ही बिंदूओं को जोर कर बड़ी उलिखने का अफ्यास कर लो बहुत अच्छे कर रहे हूँ ये देखो यहाँ पे मैंने सारे बिंदूओं को जोर कर बड़ी उलिखने का अफ्यास की अब भी क्या करना है यहाँ पे देखो बिंदों से बडियों लिखा हुआ है इन बिंदों को जोर कर भी बडियों लिखने का अव्यास करना है तो चलो कैसे करना है शोटी सी आधा गोल फिर और एक आधा गोल फिर ऐसे घुमाना है और मात्रा देना है चोटी सी आधा गोल फिर आडे का अधा गोल ऐसे घुमा के मात्रा देना है वेरी गुड ये देखो यहाँ पे मैंने बहुत सारे बडियों लिखने का अभ्यास किये अभी यहाँ पे इन मिंदूओं को जोर कर भी बडियों लिखना है हाँ आप लोग भी कर लो मेरे साथ साथ बहुत अच्छे कर रहे हो ये देखो मेरा यहाँ पे सिर्फ एक बडियों लिखना बाकी है ये देखो यहाँ पे मैंने सारे बिंदूओं को जोर कर बहुत सारे बडियों लिख लिए आप लोग भी लिख लिए अभी क्या करना है? आप लोगों को यहाँ पे देखो और विजारे बिंदों से बड़ी उलिखा हुआ है इन बिंदों को जोड़के बड़ी उलिखने का अव्रास करना है अभी हम लोग यहाँ पे एई चेले पाट का एक्टिविटी करेंगे देखो यहाँ पे हम लोगों को बड़ी उलिखने का अव्रास करना है ّ ?? यह देखो चोटी सी आधा गोल, फिर चोटी सी आधा गोल की बाद और एक आधा गोल तो चोटी सी आधा गोल और एक आधा गोल फिर यहाँ से ऐसे घुमाना है चोटी सी आधा गोल और एक आधा गोल और ऐसे घुमाना है और फिर मात्रा देना है फिर देखो हो गए बड़ियू तो बड़ियू कैसे लिखते है चोटी सी आधा गोल और एक आधा गोल यहाँ से ऐसे घुमाना है और फिर मात्रा देना है तो देखो यहाँ पे हमने बड़ियों कैसे लिखते हैं वो step by step finger से trace कर लिए तो अब यहाँ पे देखो बिंदुओं से step by step बड़ियों कैसे लिखते हैं वो लिखा हुआ है हम लोगों को क्या करना है pencil से trace करना है यानि कि इन बिंदों को जोड़ कर बड़ियों लिखने का अफ्रास करना है तो चलो पेंसल ले लो सबसे पहले क्या एक चोटी सी आधा गोल फिर क्या चोटी सी आधा गोल के बाद और एक आधा गोल फिर क्या चोटी सी आधा गोल फिर और एक आधा गोल और यहां से ऐसे घुमाना है और फिर क्या? देखो यहां से ऐसे घुमाने के बाद मात्रा हो गए बड़ी हूँ तो चलो मेरे साथ साथ आप लोग भी ऐसे ही बिंदों को जोर कर बड़ी हूँ लिखने का अफ्यास कर लो बहुत अच्छे कर रहे हूँ यह देखो यहां पे मैंने साथ बिंदों को जोर कर बड़ी हूँ लिखने का अफ्यास की अब भी क्या करना है? यहां पे देखो बिंदों से बड़ी हूँ लिखा हुआ है इन बिंदों को जोर कर भी बडियों लिखने का अव्यास करना है, तो चलो कैसे करना है, शोटी सी आधा गोल, फिर और का अधा गोल, फिर ऐसे घुमाना है, और मात्रा देना है, शोटी सी आधा गोल, फिर और का अधा गोल, ऐसे घुमा के मात्रा देना है, Very good, यह देखो, यहाँ पे मैंने बहुत सारे बड़ियों लिखने का अव्यास किये अभी यहाँ पे भी इन मिंदूओं को जोर कर भी बड़ियों लिखना है आप लोग भी कर लो मेरे साथ साथ, बहुत अच्छे कर रहे हो यह देखो, मेरा यहाँ पे सिर्फ एक बड़ियों लिखना बाकी है यह देखो, यहाँ पे मैंने सारे बिंदूओं को जोर कर बहुत सारे बड़ियों लिख लिए आप लोग भी लिख लिए, very good, अभी क्या करना है आप लोग को यहाँ पे देखो, और फिसारे बिंदूओं से बड़ियों लिखा हुआ है इन बिंदूओं को जोर के भी बड़ियों लिखने का अभ्यास करना है So, my dear show records, आज हम लोग बड़ियों लिखने का अभ्यास की अभी क्या करना है, यह एक्टिविटी शीट के एक फोटो Google Classroom में सब्मिट करने के लिए मैमी या बापा, किसी को रिपाइंट कर देना है और आप लोग घर में फिर से बड़ियों लिखने का अभ्यास करना करोगे न, हाँ, very good So, my dear show records, आज के लिए इतना साही Okay, take care of yourself, love you all, bye